आप सबको पता है कि नेपाल को हिंदू देश के नाम से जाना जाता है पूरी दुनिया के अंदर। और आज हमारे पास इंडिया की तरफ से एक वीडियो आई है जिसपे ये बात की जा रही है, नेपाल हिंदू देश के नाम से तो जाना जाता है बट उसके अंदर हिंदू को राइट्स नहीं मिल रही। और वो राइट्स क्या है कि आप लोगों ने कुछ दिन पहले देखा होगा कि मुसलमानों और हिंदू के बीच में एक छोटी सी झड़प हुई थी, जिसको लेके इंडियन मीडिया ने इसको बड़ा वावेला बना दिया है। और वो ये बात करे कि हिंदुओं को राइट्स नहीं मिल रही, हिंदुओं के ऊपर जुल्म किया जा रहा है और ये मुल्क अब हिंदू देश के नाम से नहीं पहचाना जा रहा। आइए आज देखते कि इंडियन मीडिया इसके बारे में क्या बात करता है और देखते हैं वीडियो, फिर बात करते हैं।
हिन्दू राष्ट्र यसै पालि।
हमारे उत्तर में हिमालय की गोद में बसा राष्ट्र जो कभी भारत का हिस्सा हुआ करता था, जहां कभी हिंदू धर्म का बोलबाला था। यहां दोस्तों हम बात कर रहे हैं नेपाल की, जहां नेपाल का हिंदू एक बार फिर से जाग उठा है, अपनी संस्कृति और अपनी सभ्यता से एक बार फिर से वाकिफ हो चुका है। आपको बता दें कि नेपाल में एक वक्त था जब पूरी तरह से हिंदू का राज था और नेपाल एक हिंदू राष्ट्र कहलाता था, मगर फिर नेपाल में कुछ ऐसा हुआ जिसकी वजह से नेपाल की न सिर्फ राजनीति बदली बल्कि धार्मिक पहचान को भी ठेस पहुंची। नेपाल जो हिंदू राष्ट्र के तौर पर उभर रहा था, अचानक से उस विचारधारा को दबा दिया गया। आखिर ऐसा क्या हुआ था जिसकी वजह से नेपाल की धार्मिक पहचान को छीन लिया गया और कैसे अब नेपाल का हिंदू जाग गया है, बताएंगे आज की हमारे इस वीडियो में। वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों नेपाल का इतिहास हमेशा से हिंदू धर्म से जुड़ा रहा है। नेपाल हिंदू धर्म का एक अनूठा राष्ट्र है जहां हिंदू धर्म के बड़े-बड़े ऋषि मुनियों ने जन्म लिया। दोस्तों जैसा कि आपको मालूम है, नेपाल माता सीता का जन्म स्थान है। नेपाल में ही पशुपतिनाथ मंदिर भी मौजूद है जो हिंदू धर्म में खास मान्यता रखता है। नेपाल की अस्सी परसेंट आबादी हिंदुओं की है। यहाँ अनेकों मंदिर हैं और यहाँ की भाषा भी भोजपुरी भाषा से मिलती जुलती है। मगर बावजूद इसके आखिर क्यों नेपाल में हिंदू राष्ट्र को बनाने में इतना वक्त लग रहा है, क्या है वो वजह, बताएंगे आपको आगे। दोस्तों नेपाल की कुल आबादी ढाई करोड़ है और इसे साल दो हज़ार छह में एक धर्मनिरपेक्ष देश घोषित कर दिया गया था, जबकि इस देश में रहने वाले ज्यादातर लोग हिंदू हैं। दोस्तों नेपाल में एक लंबे अरसे तक राजशाही सत्ता में रही, मगर फिर एक राज परिवार में कलह के कारण सारे समीकरण ही बदल गए। जी हां दोस्तों, एक बात एक जून दो हज़ार एक की है। नेपाल का शाही परिवार एक जश्न में डूबा हुआ था। नेपाल के राजा बीरेंद्र, रानी ऐश्वर्या भी इस पार्टी में पूरे राज परिवार के साथ मौजूद थे। आपको बता दें कि इस जश्न में राज परिवार के एक दर्जन से ज्यादा लोग मौजूद थे। पार्टी के होस्ट राजकुमार दीपेंद्र करीब आठ बजे पार्टी में शामिल होने के लिए आए थे, लेकिन उनके हुलिये को देखकर ऐसा बिल्कुल भी नहीं लग रहा था। जी हाँ दोस्तों, वह पूरी सैनिक वर्दी में पार्टी में शामिल हुए थे। राजकुमार दीपेंद्र को देखकर पार्टी के मेहमानों में खलबली मच गई थी, क्योंकि उनके एक हाथ में एमपी फाइव के सब मशीन थी और दूसरे में कोल्ट एम सिक्सटीन राइफल थी। उनकी वर्दी में एक नाइन एम एम की पिस्टल भी लगी थी। राजकुमार दीपेंद्र को ऐसी हालत में देखकर पूरे हॉल में शांति छा गई और हर कोई हैरान हो गया। राजकुमार दीपेंद्र ने अपने पिता राजा वीरेंद्र की तरफ देखा और अपने दाहिने हाथ में पकड़ी हुई सब मशीन गन से तड़ाबड़तोड़ उन पर फायरिंग शुरू कर दी, जिससे मौके पर ही उनकी मौत हो गई। इसके बाद अगले कुछ मिनटों में ही वहां खड़े सभी लोगों को राजकुमार दीपेंद्र ने गोलियों से भून दिया। देखते ही देखते राजकुमार दीपेंद्र ने अपने माता-पिता और भाई-बहन समेत नौ लोगों की जान ले ली और आखिर में खुद को भी गोली मारकर आत्महत्या कर ली। दोस्तों, नेपाल के इतिहास में ये वो हत्याकांड था जिसकी गुत्थी आज भी किसी ने नहीं सुलझाई है। यह न सिर्फ नेपाल के लिए बल्कि पूरी दुनिया के लिए चौंकाने वाला हत्याकांड था। यह हत्याकांड नेपाल की राजनीति में आए भूचाल की एक झलक थी। जी हां दोस्तों, साल दो हज़ार एक तक नेपाल में राजशाही कायम थी, मगर इस हत्याकांड के बाद ऐसा राजनीतिक भूचाल आया कि जिसने राजशाही की नींव ही हिलाकर रख दी। दोस्तों, नेपाल में हिंदू धर्म को लेकर बहुत बड़ी आस्था दिखाई देती है। यहाँ के लोग अपने राजा को भगवान विष्णु का अवतार भी मानते थे, लेकिन साल दो हज़ार एक में राज परिवार के इस हत्याकांड ने सब कुछ बदल कर रख दिया। राज परिवार का एक बेटा जो राजनीति से कोसों दूर रहता था, वो अपने परिवार की इस स्थिति को सुनकर भागा नेपाल चला आया और फिर अगली कमान नेपाल की उसे ही सौंपी गई। राजा ज्ञानेंद्र जो इस राज परिवार के सबसे छोटे बेटे थे और किसी कारण से नेपाल से बाहर से नेपाल के नए राजा बना दिए गए। दोस्तों, राजा ज्ञानेंद्र अपने पिता की गद्दी पर तो बैठ गए, मगर उन्हें राजनीति की कोई समझ नहीं थी, जिस वजह से वह नेपाल को सही से संभाल न पाए। देखते ही देखते उनके हाथ से राजनीति छूटती चली जा रही थी। ये देखकर ज्ञानेंद्र तानाशाह हो गए और इसी बीच नेपाल की राजनीति में चीन ने भी अपना मौका भुनाना चाहा। राजा ज्ञानेंद्र की तानाशाही और चीन के दखल की वजह से नेपाल में कई बेगुनाहों की जान गई, जिसके बाद नेपाल की जनता में आक्रोश आ गया और हर तरफ दंगे होने लगे। आखिरकार नेपाल की राजनीति में यूएन को दखल देनी पड़ी और यहां साल दो हज़ार छह में चुनाव हुए, जिसमें एक पार्टी का गठन हुआ और नया प्रधानमंत्री चुना गया। नेपाल को एक धर्मनिरपेक्ष राज्य घोषित कर दिया गया। वो राष्ट्र जो अपने हिंदू होने पर गर्व करता था, वह आज अपने ही देश में अपनी धार्मिक पहचान के लिए लड़ रहा है। जी हाँ दोस्तों, अब नेपाल का हिंदू एक बार फिर से जाग गया है और वह चाहता है कि नेपाल एक बार फिर से हिंदू राष्ट्र बन जाए। दोस्तों, नेपाल की राजनीति और संस्कृति में हमेशा से ही चीन ने दखल देने की और उसे हथियाने की कोशिश की है। नेपाल में चीन अपनी हुकूमत कायम करना चाहता है, जिसके लिए यहाँ के हिंदुओं को बहला फुसलाकर हिंदू धर्म से कन्वर्ट कराना और अपनी संस्कृति को उन पर थोपना भी शामिल है। नेपाल में बढ़ती अधार्मिक गतिविधियां, सरकार में फैली भ्रष्टाचार और चीन का नेपाल पर लाखों का कर्जा यहाँ के हिंदुओं के बढ़ते गुस्से का कारण है।
अब नेपाल का हिंदू चाहता है कि वापस से राजशाही आए और राजतंत्र को फिर से स्थापित करके नेपाल को एक हिंदू राष्ट्र बनाया जाए। नेपाल के हिंदू बड़े गर्व से कहते हैं कि एक वक्त था जब नेपाल पूरी दुनिया में एकमात्र हिंदू राष्ट्र था, लेकिन धीरे धीरे नेपाल ने अपनी वो पहचान खो दी और आज वह अपनी पहचान के लिए लड़ रहे हैं। नेपाल के सभी हिंदू इकट्ठा होकर सड़कों पर उतर आए हैं और नेपाल में लोकतंत्र आने के बाद से पश्चिम से आए मशीनरीज ने अपना मुनाफा कमाना चाहा और नेपाल की जनता को उनकी गरीबी का हवाला देते हुए ईसाई धर्म अपनाने को मजबूर करने लगे। नेपाल की गरीब जनता जो अपने और अपने परिवार के लिए एक बेहतर जिंदगी की तलाश कर रही थी, भूख से मर रही थी, उन्हें धर्म से ज्यादा तहरीज पैसों की थी, जो किसी मायने में गलत नहीं है। मगर मिशनरीज की इस मुहिम ने नेपाल के हिंदुओं का तेजी से ईसाईकरण किया। इस बात से डरकर यहाँ के हिंदू अब जागते हुए नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि अपने देश में बढ़ते ईसाई धर्म को रोकने के लिए आज हिंदू इकट्ठा हुआ है और एक बार से नेपाल को हिंदू राष्ट्र बनाने की मांग कर रहा है। नेपाल में न ईसाई धर्म बल्कि इस्लाम ने भी तेजी से बढ़ना शुरू किया और धर्मनिरपेक्षता की आड़ में नेपाल के हिंदुओं को मुस्लिम बनाने का काम शुरू हो गया। दोस्तों, नेपाल में हिंदुओं की होती इस दुर्गति को देखते हुए आज का हिंदू सड़कों पर उतर आया है। जी हाँ, नेपाल के लोगों ने सड़कों पर उतरकर जोरदार विरोध प्रदर्शन किया। इनके हाथों में झंडे थे। हर तरफ धरने प्रदर्शन के चलते सुरक्षा कर्मियों को भी तैनात किया गया था। हाथों में झंडा लिए विरोध प्रदर्शन कर रहे ये नेपाली हिंदू एक बार फिर से अपने देश में राजशाही लाने की मांग कर रहे हैं और नेपाल को हिंदू राष्ट्र बनाने की मांग कर रहे हैं। नेपाल में हिंदू राष्ट्र बनाने की ये मांग कितनी प्रबल साबित होगी और क्या नेपाल एक बार फिर से राजतंत्र स्थापित कर पाएगा, यही बड़ा सवाल बना हुआ है। लेकिन एक बात तो तय है कि नेपाल में हिंदू राष्ट्र बनाने का सपना पूरा होते ही इसका असर भारत पर भी देखने को मिलेगा। वहीं दूसरी तरफ चीन का नेपाल में दखल भी कम हो जाएगा। आपको क्या लगता है, नेपाल में हिंदू राष्ट्र के लिए उठाई गई ये मांग कितनी कारगर साबित होगी? अपने जवाब हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। इस तरह की वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि चैनल पर आने वाली हर न्यू वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। मुलाकात होगी अगली वीडियो में। Bye bye.
तो वीडियो आप लोगों ने देख ली होगी। देखिए इस टाइम पे नेपाल के अंदर ये बात की जा रही है और खासकर के इंडिया के अंदर के हिंदुओं को राइट्स नहीं मिल रही, हिंदुओं जो है वो काफ़ी बुरा भला समझ रहे हैं और हिंदुओं के साथ लड़ाई की है मुसलमानों ने। क्योंकि यार देखिए कुछ दिन पहले हिंदू लोग जो थे वो अपने मजहब के मामले में, अपने मुल्क के बारे में कई सारी रैलीज निकाली जा रही थी और वो रैलीज जो निकाली जा रही थी वो खास करके नमाज के टाइम पे निकाली जा रही थी और अजानों के टाइम पे निकाली जा रही थी। तो मुसलमानों ने कई सारी हिंदुओं से रिक्वेस्ट की, अजान हो जाए, अजान और नमाज के बाद आप अपनी मुल्क के अंदर जहां भी रैली निकाले हमें कोई इशू नहीं होगा। बट फिर भी कई सारे लोगों ने वो बात मानी, कई सारे लोगों ने जानबूझ के मस्जिदों के सामने जो है वो लाउड स्पीकरों से जो है वो कई मुख्तलिफ नारे लगाए, जिसकी वजह से मुसलमानों को गुस्सा है। क्योंकि ये हमने आपको बोला भी कि नमाज का टाइम है, नमाज और अजान के बाद आप जो करना चाहते हैं मुल्क के अंदर नारे लगाए, चाहे वो मुल्क के खिलाफ लगाए, चाहे वो मुल्क के लिए लगाए, सारी चीजें नहीं मानी गई, जिसके पीछे फिर काफी थोड़ी क्लैशेज हुई और फिर इस चीज को नेपाल के अंदर इसको बात की गई। बट फिर भी इंडिया मीडिया ये कह रहा है कि हिंदुओं के साथ काफी बुरा हुआ, हिंदुओं ने ये कर दिया, मुसलमानों ने ये किया। आप लोगों ने अगर वीडियो देखी, इंटरेस्टिंग लगी है तो वीडियो को लाइक लाजमी करें।